अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी 2nd Year Math के most important short questions and long questions. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और इनके पेपर में आने के 98% तक चांसेस हैं। अगर आप लोगों को बिल्कुल कोई भी चीज़ नहीं आती मैथ के पेपर में तो आप लोग बस इन क्वेश्चंस को तैयार कर लें, आपके इंशाअल्लाह 90% तक पेपर सॉल्व हो जाएगा। 80 मार्क्स का आपका सब्जेक्टिव पेपर होता है जिसमें आप लोगों के पास सबसे पहले होते हैं शॉर्ट क्वेश्चंस, जो क्वेश्चन नंबर 2 के लिहाज से इंपॉर्टेंट है, पहले मैं वो शेयर करूंगी, फिर क्वेश्चन नंबर 3 के लिहाज से, फिर 4 के और लॉन्ग के लिहाज से। सबसे पहले आपके पास क्वेश्चन नंबर 2 होता है जिनमें से आपने 8 क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने होते हैं। हर क्वेश्चन आपके पास 2 मार्क्स का होता है, 8 क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं तो पार्ट 2 आपके पास यानी कि क्वेश्चन नंबर 2 16 मार्क्स का बन जाता है। क्वेश्चन कौन कौन से हैं स्क्रीन पे चल रहे होंगे, आप रीड कर सकते हैं। उसके बाद आता है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3, उसमें से भी हमारे पास 12 क्वेश्चंस गिवन होते हैं जिनमें से अटैम्प्ट हमने कोई से 8 करने होते हैं। हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है तो टोटल 16 मार्क्स के बन जाएंगे। क्वेश्चन कौन कौन से हैं जी हमारे पास स्क्रीन पर आपको शो हो रहे होंगे, आप लोग इनको बहुत अच्छे से तैयार करें, प्रैक्टिस बार बार करें, इंशाल्लाह इनके अंदर से ही आपके क्वेश्चंस आएंगे। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर 4 के लिहाज से इम्पोर्टेंट है वो देखते हैं। हाँ जी स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 4 जो है आपके पास उसमें से आप लोगों ने 9 क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने होते हैं, उस लिहाज से आपका 18 मार्क्स का क्वेश्चन नंबर 4 बन जाता है। क्वेश्चन कौन कौन से हैं स्क्रीन पे पेपर चल रहा है, आप लोग रीड कर सकते हैं। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 4 के बाद हमारा शॉर्ट क्वेश्चंस का पोर्शन ख़त्म हो जाता है। उसके बाद आता है सेक्शन 2 यानी कि लॉन्ग क्वेश्चंस का। उसमें आप लोगों के पास नोट दिया गया है attempt any 3 questions from the following. आप लोगों ने कोई से 3 क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं। हर क्वेश्चन आपके पास ए और बी दो पार्ट्स पे डिवाइड होगा। क्वेश्चन आपके साथ स्क्रीन पर चल रहे होंगे, आप लोग रीड कर सकते हैं। अब जैसे क्वेश्चन नंबर 7 है आपके सामने, तो इसमें ए पार्ट भी है बी पार्ट भी है। अगर आप लोगों ने एक क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है तो आपको उसका ए पार्ट भी करना पड़ेगा और बी पार्ट भी करना पड़ेगा। इसके लिहाज से आप लोग देख लें कि आप लोगों ने कौन सा क्वेश्चन करना है और कौन सा छोड़ना है। इसके अलावा अगर कोई भी क्वेश्चन आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। All the best students for your exams. अल्लाह हाफिज़।